मातादी दोस्तों आप सबी का स्वागत है हमारे योटीब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एपरेल माह 2021 के पहले सब्ताह के सिहिंग राशी फल के बारे में सिहिंग राशी के लोगों के लिए एक एपरेल से साथ एपरेल तक का समय कैसा रहेगा इन साथ दिनों में घ्रहन अक्षत्रों के स्थिति कैसी होगी कौन सग्र है अपनी राशी बदलेगा और उसका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा जानेंगे सब कुछ विस्तार से इन साथ दिनों के बारे में तो आगे बढ़ने से पहले आपसे छूटा सान निविदन है अगर आप चैनल पर पहली बार आएं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ दोस्तो एक अप्रैल से 7 अप्रैल तक के हम बात कर रहे हैं और अगर हम इस सब्ताह की देखें तो इस सब्ताह की शरवात गुरुवार की दिन से होगी चोकि क्रशन पक्षकी चतुर्टी ती थी होगी इस दिन विशाखा नक्षत्र होगा और बहुत ही सुंदर योग के साथ सपता के शरवात हो रही है, सरवार्त सिद्य योग इस दिन बनेगा, वज्र नाम का योग इस दिन बनेगा, चंदर्मा व्रश्चिक राशी में होंगे, और सूर्य तो मीन राशी में ही है, रेवती नक्षत्र में, वहीं सात अपर्ल की बा और मकर अब सेंग राशी के हम बात कर रहे हैं सेंग राशी के लोगों के लिए चौथा पांचवा और छटा ये तीन भावसक्रिया होंगे जिसके अनुसार आपको अपनी दिंचर्या में परिवर्तन देखने को मिलेंगे इसके अलावा इन साथ दुनों में बहुत बड़ा परिवर्तन भी होने वाला है एक तो महीने की शुरुवात में ही यानि एक एप्रेल को बुद्ध का गोचर होगा बुद्ध अपनी नीच राशी मीन राशी में प्रिवेश करेंगे और वहां जाकर नीच भंग राजियों का निर्मान करेंगे दूसरा गोचर छे एप्रेल को है छे एप्रेल को गुरु ब्रस्पति मकर राशी से निकल कर कुम्ब राशी में प्रिवेश करेंगे यानि अब शनी अलग हो जाएंगे और गुरु कुम्ब राशी में एक जबरदस्त योग का निर्मान करेंगे ऐसा योग जिसका इंतजार पिछले 6 महिने से हो रहा थ गुरु ब्रस्पति का महा कुम्ब तो इसका भी प्रभाव अब से हिंग राशी के लोगों को देखने को मिलेगा तो चलिए शुरुवात करते हैं सप्ता की और यहां जो इस्तिति होगी वह चौथे भाव से चंद्रमा आपके गोचर करेंगे चौथे भाव से चंद्रमा क सावित होगा आप अपने परिवार के साथ अपने दोस्तों के साथ अच्छा समय वैतित करेंगे और आपका स्वेभाव बड़ा सहयोग पोन होगा यानि आप हर किसी का सहयोग करते हुए दिखाए देंगे उदार स्वेभाव होगा लेकिन जब आप जरू से ज्यादा उद कि युँग चाहते है तो आपको उन से जरूर बात करने चाहिए सहयोग मांगना चाहिए आपको सहयोग जरूर प्राप्त होगा आपके कारशित्र में आपके काम में आपकी दक्षता बढ़ेगी और समय जो है वो आपकी परिशा भी ले सकता है लेकिन आप उन परिशाओं में जरूर आगे जाएंगे आपको अपनी इच्छा अनुसार परिणाम प्राप्त करने हैं तो आपको एक आगरता जरूर दिखानी होगी अपनी काम के प्रति विध्यार्दियों को अपनी सिक्षा के प्र दुद का राशी परिवर्टन होगा जो कि मीन राशी में है और यह आपके यह विध्यार्दियों के लिए इच्छात्रों के लिए उनकी मेहनत काफल देवलाने का पूरा प्रियातन करेगा सफलता की प्राप्ति आपको हो सकती है प्रतियोंगी परिक्षा के अगर त्यारी कर रहे हैं तो उनको अपनी भागय का सपोर्ट तो मिलेगा ही साथ में आपकी जो मेहनत है वो भी बड़ी काम आएगी अब मदह सब्ता की बात करें तो चंद्रमाप की पंचम भाव में होंगी और पंचम भाव में चंद्रमाप की सिथी बेहद अच्छी है आपको सिहत लेकिन कामकाज के लिहाद से ये वक्त काफी बहतर सावित होगा कुछ अच्छे विगलप आपके पास होंगे उच्छे आपके लिए अच्छे सावित हो सकते हैं अब आपकी राशिक स्वामी अस्ट्रमाप में और योग दर्शा रहे हैं कि आप अगर कोई निवेश कर रह किस वजह से उस चीज का आप हल निकालें तभी जाकर आपका मन भी काम में लग पाएगा दोस्तों के साथ अच्छा समय बिताएंगे उनके साथ खुशी के पल बिताते हुए दिखाए देंगे और कुछ महतपूर्ण जीवन से जुड़े शेत्रों में आप फैसल लेंगे धन से जुड़े हुए भी कुछ फैसल लेने वाले हैं काफी हद तक आपके काम सफल होने वाले हैं यह तो यह पूरा सप्ता आपके परवारी जीवन में शांते लेकर आएगा लेकिन हो सकता है कि घर में कुछ ऐसी चीज आपकी खो जाए कुछ जरूरी चीज आपकी खो ज चाइई या तूट चाइए कुछ ऐसे शथिती हो सकती है तो यहां थोड़ी सासा आउताने राकने होगी उसके बाद चंद्रमा राशी बनेंगे और आपके चप्छते बहां में चले जाएंगे अब चंद्रमा का गोचर मकरासी में मकराशी में शनि है शनी लटी जनी और कुम राशी में प्रिवेश कर जाएंगे अब गुरु का प्रभाव बड़ा जबरदस्थ होने वाला है गुरु के प्रभाव से आप में से जो लोग काम की तलाश कर रहे हैं यानि बेरोजगार हैं तो उनके जो प्रयास है वो सफल होंगे आपके केगे प्रयत्न आपको काम अब गुरु का गोचर जो हुआ है गुरु का गोचर भी आपके लिए अच्छे रिजल्ट देगा यहां क्योंकि अभी छे महिने से गुरु और शनी लगबग छे महिने से ये दोनों साथ थे दोनों की यूती थी अभी यूती तूटे गी और गुरु का पूर्ण प्र राशी है लेकिन आप result इन के बड़े अच्छे देखने को मिलेंगे इस दोरान विद्यारतियों के लिए सब धिशा से जुड़ी हुई जो उमीदें थी उन उम्मीदों को आप पूरा करने की तरफ बढ़ेंगे वो उम्मीदें आपकी पूरी हो सकती है इसके अलावा मकान वाहन का सुख आपको प्राप्त होगा जो गुरू का गोचर है ये सितंबर तक गुरू इसी राशी में यानि कॉमराशी में रहने वाले है इस दोरान गुरू के साथ जिस ग्रह की यूती होगी तो यो यूती भी आपके लिए अच्छे फल देने वाली सावित होगी तो एपरेल का महिने की जो शुरुआत है वो काफी अच्छी होने वाली है और इस दोरान आप जितनी महनत करेंगे अधिक लाब आपको देखने को मिलेगा बस स्वास्ताइक आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है ब्रेम जीवन, परिवारिक जीवन के दिबाद की जाए तोमध्धा जो सप्ताह का मध्य भाग है वहाँ आपको थोड़ा सा परिवार में ध्यान रखना है कि कोई वाद वाद के स्थिति ना हो उस चीज को थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा बाकि तो पूरे साथ दिन अच्छे रिजल्ट देने वाले सावित होंगे तो अपने काम से आपको काम रखना है, दूसरों के वाद वाद के स्थिति में नहीं पढ़ना है तो स्थितियां बहुत बहता रहेंगी साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़़ज़द लाइक करें शेयर करें